अलवर की फेमस कचौरी खाने के बाद हम निकले वाटरफॉल में नहाने के लिए तो वापस आना पड़ा। सुबह से बरसात हो रही थी और नहाने के लिए वाटरफॉल के पास गए तो पानी सारा गंदा हो चुका था। निराश होकर वापस आना पड़ा। आपका अपने अलवर के चैनल Matsya Vlog में स्वागत है। तो आज है संडे और मौसम भी हिमाचल से कम नहीं हो रहा है। धीमी धीमी बरसात के साथ हम आज आ गए हैं Jamushana Waterfall में नहाने के लिए और साथ में मेरा कैमरामैन दोस्त भी साथ आया है। बाइक पार्किंग में लगाने के बाद प्रकृति का आनंद लेते हुए पहाड़ पर चढ़ते हैं और चलते हैं Jamushana Waterfall में नहाने के लिए। आज मौसम ने पूरा माहौल अच्छा बना रखा था, पकौड़ी और कचौरी खाने वाला। और हम कई पहाड़ों को पार करने के बाद बहुत थक जाते हैं और काफी समय के बाद अपनी लोकेशन पर पहुंच जाते हैं। और जैसे ही नहाने के लिए पानी देखा तो तो पानी सारा गंदा कर दिया था किसी ने और बरसात के कारण भी गंदा हो चुका था, इसलिए हम नहाए भी नहीं और फिर मंदिर देखने के लिए आ गए। यहाँ पर भगवान शिव का बहुत ही सुंदर मंदिर बना हुआ है और देवी माता का मंदिर काफी अच्छा बना हुआ है और देवी माता का मंदिर गुफा के अंदर बना हुआ है। बहुत ही सुंदर मंदिर बना रखा है जिसको देखते ही असीम शांति का अनुभव होता है। देवी माता की गुफा देख ही रहे थे कि बहुत तेज बरसात शुरू हो गई और कुछ वीडियो और शॉर्ट्स बनाए जो हमारे इंस्टाग्राम पेज Matsya Vlog पर डालने के लिए बनानी थी। हमें आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और अलवर की बहुत खूबसूरत जगह आप देख सकते हैं। आपको इस चैनल पर अलवर की सभी ट्रेवल प्लेस और पूरे भारत के ट्रेवल के जगह के मिनी व्लॉग मिल जाएंगे। वैसे यहाँ पर बहुत मज़ा आया। अब चलते हैं बायोडाइवर्सिटी पार्क में, तब तक के लिए चलते हैं। हमारी वीडियो दो दिन में एक आया करेगी, तो आप हमें सपोर्ट करें और हमारा साथ दें और साथ में अलवर के घूमने की जगह के बारे में जानें। और अगर आप अलवर आते हैं तो आपको इस चैनल पर सभी घूमने की जगह का वीडियो मिल जाएगा और आप हमें इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं। टेन अलवर पर्यटन स्थल जिन्हें आपको अवश्य देखना चाहिए। बाला किला, सिलीसर झील और महल सरिस्का, वन्यजीव अभयारण्य, विजय मंदिर पैलेस भानगढ़ किला, पैलेस संग्रहालय नीलकंठ महादेव मंदिर मूसी, महारानी की छतरी फतेह जंग गुंबद, पुरज।